Hi my dear student, welcome you all in my YouTube channel Magnetic Tutorial. तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं द लिक्विड स्टेट, जो कि एक टॉपिक है आपके class 9th का केमिस्ट्री चैप्टर फर्स्ट चैप्टर जो हम लोग पढ़ रहे हैं। ये थर्ड पार्ट हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं। सो स्टूडेंट, पहले तो आप जाके फर्स्ट और सेकेंड पार्ट को ज़रूर देखें, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, और इसको जितना हो सके उतना शेयर करें अपने फ्रेंड्स के पास, ताकि उनको भी इनका इस वीडियो का बेनिफिट हो सके। तो स्टूडेंट, यहाँ पे हम लोग जल्दी से इसको स्टार्ट करते हैं और 30 मिनट का ही वीडियो बनाएंगे ताकि आप लोग बोर भी नहीं हो सके इजीली। वैसे आज के टॉपिक में लिक्विड और आपका गैसियस स्टेट को कवर करेंगे, फिर कुछ क्वेश्चन आंसर को डिस्कस करके आज का वीडियो वहीं पे एंड कर देंगे। फिर नेक्स्ट वीडियो ऐसे ही पार्ट बाय पार्ट आते रहेगा। सो लेट स्टार्ट। तो ये है, हम लोग देखने जा रहे हैं द लिक्विड स्टेट टॉपिक। स्टूडेंट यहाँ पे देखिए 1.3.2। तो ये लिक्विड स्टेट जो टॉपिक स्टूडेंट हम लोग पढ़ने जा रहे हैं अभी, उसके पहले कल मैंने प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड बताया था, उसका एक क्विक सा छोटा सा एक रिवीजन टाइप का हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं। चलिए देखते हैं। फिक्स्ड वॉल्यूम होता है, आपको पता है सॉलिड में, ठीक है। डेफिनेट शेप होता है, शेप जो होगा वो डेफिनेट होगा, मतलब कि फिक्स होगा, शेप बदल नहीं सकते हैं आप। हाई जब आप फोर्स लगाएंगे एक्सटर्नल फोर्स तभी वो बदलेगा। डिस्टिंक्ट बाउंड्री, मतलब कि बाउंड्री भी फिक्स होता है, जैसे कि पेन वगैरह हो गया आपका, कोई भी चीज़ को ले लो, आपका लैपटॉप है, नोटबुक है, कुछ भी, अगर आप, अ, कोई भी स्केचिंग से आप अगल बगल से उसको ड्रॉ करते हैं किसी भी पेपर के ऊपर रख के, तो आप देख सकते हैं एक फिक्स सा बाउंड्री होता है, वो फिर चेंज नहीं होता है। डिफिनिट मास हो जाएगा उसका, ठीक है। सॉलिड और रिजिड कठोर होता है, क्यों? क्योंकि उनके जो पार्टिकल्स होते हैं, इंटर पार्टिकल जो स्पेस होते हैं वो बहुत कम होते हैं, नेग्लिजिबल होते हैं, जिनके कारण फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होता है और ये रिजिड नेचर को दर्शाता है यहाँ पे, ठीक है। ऑलमोस्ट इनकॉम्प्रेसिबल, इनकॉम्प्रेसिबल का मतलब क्या हुआ, आप उसको प्रेस नहीं कर सकते हैं, कॉम्प्रेस नहीं कर सकते हैं इजीली। वैसे जैसा कि आप रबर बैंड को कर सकते हैं, वो भी एक सॉलिड है, बट वहीं अगर किसी व्हाइट बोर्ड की बात की जाए, ब्लैक बोर्ड की बात की जाए, आपके ज़मीन की बात की जाए, वाल की बात की जाए, कोई भी सॉलिड टाइप का चीज़, उसको आप कंप्रेस नहीं कर सकते। सॉलिड में भी अलग अलग चीज़ होते हैं, ठीक है। कहीं थोड़ा इंटर, इंटर, अ, पार्टिकल जो स्पेस जो होता है, कहीं आपको थोड़ा ज़्यादा देखने के लिए मिलेगा, कहीं एकदम नेग्लेक्ट हो जाता है, पूरा कम हो जाता है। इसी के कारण आपका इनकॉम्प्रेसिबल यहाँ पे हम लोग बोलेंगे कि नेग्लिजिबल मात्रा में होता है एकदम कंप्रेस करना, ठीक है। फिर लिखा हुआ है सॉलिड में भी breaks under force but it is difficult to change shape. याद रखिएगा सॉलिड को आप ब्रेक तो कर सकते हैं बट बहुत ज़्यादा एक्सटर्नल फोर्स लगाना पड़ेगा, ठीक है। But it is difficult to change shape, but इसका शेप चेंज करना नामुमकिन है एक तरह से बोला जाए तो।
Then the eight point is that high density, बहुत ज़्यादा डेंसिटी होता है, आपको भी पता है, ठीक है। ये डिपेंड करता है डेंसिटी मास बाई वॉल्यूम होता है, तो डेंसिटी को आप लिख सकते हैं density equal to mass by volume. आप देख सकते हैं डेंसिटी मास पे डिपेंड होता है। सॉलिड कभी भी लिक्विड गैस के कंपेयर में उसका मास ज़्यादा होगा तो डेंसिटी ज़्यादा ही होगा। Then the next point is don't exhibit diffusion. Diffusion इसमें नहीं देखा जाता है स्टूडेंट, मतलब अगर ज़्यादा मात्रा में बोले ऐसे लगभग जनरली बोल सकते हैं डिफ्यूजन नहीं देखा जाता है। बट आप लोग डिफ्यूजन इसका भी देखते होंगे, अगर दो मेटल को आप देखते होंगे, दो मेटल है, दो मेटल को बहुत दिन तक कंटिन्यूअस उसको रख देना है वैसे ही, ठीक है, रख देंगे तो कुछ दिन बाद देखेंगे दो मेटल डिफ्यूज हो जाते हैं, दो मेटल डिफ्यूज हो जाते हैं जो कि सॉलिड होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये चीज़ देखने के लिए मिलेगा। या फिर आप एक और एग्जाम्पल ले सकते हैं, आपका व्हाइट बोर्ड ब्लैक बोर्ड है, ठीक है, ये ब्लैक बोर्ड हो गया, मान लेते हैं ब्लैक बोर्ड हो गया, इस पे आप कुछ लिखते हैं ब्लैक बोर्ड पे, कुछ भी मतलब लिख दिए ऐसे करके, और इसको छोड़ देते हैं वन मंथ के लिए, एक मंथ के लिए छोड़ दिए। कुछ दिन बाद जब आप आएंगे तो देखेंगे जब इसको इरेज करने जाएंगे, ठीक है, डस्टर से, तो ये इरेज नहीं हो पाता है, इजीली वैसे नहीं हो पाएगा, थोड़ा आपको फोर्स लगाना पड़ेगा, अच्छा से साफ करना पड़ेगा, हो सकता है कि आपको थोड़ा वाटर का भी जरूरत पड़े उसको साफ करने, क्लीन करने के लिए, ठीक है। तो ये क्यों ऐसा होता है, क्योंकि यहाँ पे जो डस्ट के जो पार्टिकल्स होते हैं जो चौक के, वो उसी सॉलिड में क्या होते हैं, एक तरह से बोलो तो इंटर कर जाते हैं, ठीक है, डिसॉल्व टाइप के आप बोल सकते हैं यहाँ पे, उसमें उस पार्टिकल्स जो चौक के जो पार्टिकल्स होते हैं उस सरफेस पे ब्लैक बोर्ड के आ जाते हैं, डिफ्यूज कर जाते हैं उसमें, ठीक है। आप इसको डिफ्यूजन यहाँ भी आप बोल सकते हैं, नॉर्मली ये सब चीज हो गया, बट लगभग जनरली डिफ्यूजन सॉलिड में नहीं होता, समझ में आ गया। Less and negligible intermolecular space, यहाँ पे इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस बहुत कम होता है, जिसके कारण फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा होगा। Intermolecular force of attraction is stronger due to negligible intermolecular या फिर इंटरपार्टिकल स्पेस बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये था क्विक एक सा छोटा सा रिवीजन जो कि हम लोगों ने सॉलिड के बारे में कर लिया। अब हम लोग यहाँ पे आते हैं अपने पॉइंट पे, द लिक्विड स्टेट पे, ठीक है स्टूडेंट। तो लिक्विड स्टेट हम लोग यहाँ से स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो कि आज हम लोग पढ़ेंगे स्टूडेंट पार्ट थ्री चैप्टर वन केमिस्ट्री, ठीक है, ये हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं, देरी किस बात की। लिखा हुआ एक्टिविटी वन पॉइंट टेन में कलेक्ट द फॉलोइंग, कुछ आपको कलेक्ट करना है, वाटर को, कुकिंग ऑयल को, मिल्क को, जूस को, कोल्ड ड्रिंक को। एक चीज तो यहाँ पे आपको समझ में आ रहा होगा, ये सब जो एग्जांपल दिया हुआ है क्या है स्टूडेंट, सब लिक्विड फॉर्म में है ना। फिर सेकंड पॉइंट लिखा हुआ कंटेनर्स ऑफ डिफरेंट शेप, अलग अलग शेप का कंटेनर ला लेना है आपको। कैसा कैसा शेप हो सकता है, मान लो एक ऐसा टाइप का है, एक आपका हो गया कॉनिकल शेप का हो गया, एक आपका हो गया जैसे घर में कुछ भी मतलब अलग अलग टाइप का एक ऐसा हो गया, ठीक है। ये सब शेप के कंटेनर आप ऐसा यूज कर सकते हैं, ये हो गया। चलो फिर आगे देखते हैं, a 50 M L mark on these containers, 50 M L का मार्क कर देना है, इसका 50 एम एल मानो यहाँ आया, इसका ऊपर आया, इसका यहाँ तक आया, सब में क्या करना है 50 एम एल मार्क कर देना है। Using a measuring cylinder from the laboratory, आपके लैब में, स्कूल के लैब जब खुलेंगे तो वहां पे आपको दिखाए जाएंगे मेजरिंग सिलेंडर कैसा होता है, ठीक है स्टूडेंट। फिर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है फिर आगे what will happen these liquids are spilled on the floor. जब आप, जब आप इन सभी लिक्विड्स को, जो भी लिक्विड की एग्जांपल दी है, मिल्क है, जूस है, कोल्ड ड्रिंक है, सभी को आप अगर स्पिल्ड कर देते हैं, मतलब कि आप ऐसे ही जो फ्लोर है आपका, जमीन का जो सतह है उस पर आप ऐसे ही स्पिल कर दे रहे हैं, फेंक दे रहे हैं, गिरा दे रहे हैं, तो फिर कैसा होगा, पूरा चारों तरफ फैल जाता है, है कि नहीं। वो किस पे डिपेंड कर रहा है, एक तरह से बोलो तो कंटेनर पे, ठीक है। तो वहां पे आप जैसे जैसा उसको शेप मिलेगा उस शेप में वो ढल जाएगा लिक्विड। इसका ये सबसे बड़ा पॉइंट है लिक्विड में। Measure 50 ml of any on the any one liquid and transfer it into different containers one by one. अब क्या करना है, 50 ml liquid आप क्या करना है, मेजर करना है, ठीक है। कोई भी आप ऐसे 50 ml मेजर कर लो। उसके बाद क्या करना है, पहले आपको इसमें डालना है ए में, फिर डालना है बी में, फिर डालना है सी में। आप वहां पे देख पाएंगे अलग अलग आपको यहाँ पे क्या दिखेगा, अलग अलग लेवल दिखेगा, इसका कुछ लेवल अलग होगा क्योंकि वो 50 ml तो है ही, 50 ml तो सब में फिक्स है। तो क्या यहाँ पे पूछा does the volume remain same, क्या वॉल्यूम अभी भी सेम आपको दिख रहा है। तो एक तरह से बोलो अगर वॉल्यूम की बात, तो 50 ml जो आपका वॉल्यूम है वो 50 ml क्या रहेगा, फिक्स्ड है, वो सेम ही रहेगा। वो जो वॉल्यूम जो होता है लिक्विड में, जैसा कि आप लोगों ने सॉलिड में भी पढ़ा था, तो वॉल्यूम जो होगा लिक्विड का वो भी आपका क्या रहेगा स्टूडेंट, सेम रहेगा। डिफिनिट मास भी रहेगा यहाँ पे, सेम मास भी रह सकता है, ठीक है। मास भी बोलेंगे अगर मास की कंपेयर करें, जैसे कि ऊपर हम लोगों ने पढ़ा डेंसिटी के बारे में, वही चीज यहाँ पे है, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा does the volume remain same, तो यहाँ पे लिखना है यस, ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। फिर पूछ रहा है does the shape of the liquid remain same, क्या अब देखो अब शेप ऑफ लिक्विड जो है वो क्या सेम रह रहा है, तो नहीं रह रहा। पूछो कैसे, जो जमीन के सतह पर जो आप गिराए थे उसका शेप कुछ ऐसा होगा, चारों तरफ फैला हुआ होगा, है ना। इसमें जो आप गिराए हैं इसमें यहां तक आया, इसमें यहां तक चला गया और इसमें यहीं तक आया, तो शेप चेंज हो रहा है कि नहीं। अगर यहीं अगर हम एक छोटा सा ऐसा पतला सा, सॉरी पतला, हाँ ऐसा बना सकते हैं, टेढ़ा मेढ़ा जैसा भी ऐसा ले लिए, इसका 50 एम एल आ रहा है पूरा यहाँ तक, तब क्या होगा, तो, तो यहाँ तक भर जाएगा। और उसके कंपेयर में इसको देखो ये बहुत छोटा है, इसका इतना ही भरा, ठीक है। तो वॉल्यूम तो नहीं चेंज हो रहा, वॉल्यूम तो 50 एम एल सब में है, बट शेप चेंज हो रहा है लिक्विड का, ये कंटेनर पे डिपेंड करता है ना। When you pour the liquid from one container into other, यहाँ पे क्या पावर का मतलब एक से दूसरे में डाल देना है, सिंपली ट्रांसफर कर देना, उसी को पावरिंग बोलते हैं। डज इट फ्लो इजिली, क्या वो फ्लो कर पाता है, तो स्टूडेंट यहाँ पे डिपेंड करेगा डेंसिटी पे। जो भी आप लिक्विड है आपके पास, मान लेते हैं ये लिक्विड हो गया, ठीक है, एक लिक्विड ले लिए ए और एक ले लिए बी, एक का शेप कुछ ऐसा मान ले, मान लो बनाते हैं ऐसा कुछ, ठीक है। तो ऐसा ऐसा जो लिक्विड था इसको मैंने डाला, इसमें डाल दिया, ठीक है, यहाँ तक आ गया। और ये वाला है आपका यहाँ तक ऐसे है, ऐसे, ठीक है, थोड़ा बहुत है, यहाँ भी आ सकता है। आप एक चीज यहाँ पे देख सकते हैं, जो आपका स्क्वायर टाइप का जो मैंने बनाया है लिक्विड, ठीक है, यहाँ पे, और एक सर्कल टाइप का, कौन सा आपको ऊपर दिख रहा है? स्क्वायर वाला, ए वाला दिख रहा है, ये सब ए है, ठीक है, और नीचे आ गया बी। तो आप बता सकते हैं डेंसिटी डी वन और डी टू लिखे, अगर कंपेयर करें कि डी वन का डेंसिटी ज्यादा होगा कि डी टू का। डेंसिटी मतलब क्या है student? Density, what is density? तो डेंसिटी मतलब होता है मास बाई वॉल्यूम। क्या होता है स्टूडेंट? मास बाई वॉल्यूम। आप देख सकते हैं यहाँ पे density directly depending on volume, sorry mass, मतलब कि डेंसिटी बढ़ा तो मास भी बढ़ेगा, है ना, या फिर मास बढ़ा तो डेंसिटी भी बढ़ेगा, ठीक है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो आप यहाँ पे समझ सकते हैं मास जिसका ज्यादा होगा वो नीचे होगा, तो मास किसका ज्यादा है? बी वाले का, बी नीचे है, इसका मतलब इसका डेंसिटी ज्यादा होगा। डेंसिटी किसका कम होगा? ऊपर वाले का, इसका मास भी कम होगा। तो आप यहाँ पे बोल सकते हैं डेंसिटी डी टू का ज्यादा है डी वन से। बात समझ में आ गया। तो ये इस पे डिपेंड करेगा डेंसिटी पे। तो वहीं यहाँ पे लिखा हुआ डज इट फ्लो इजिली, क्या ये इजिली वे से फ्लो कर पा रहा है? सॉरी, अच्छा ये कंटेनर, अच्छा अलग अलग लिक्विड अगर मिलाते हैं तब डेंसिटी का बात आता है, या किसी को अगर फ्लो कराना चाहते हैं तो किसी भी कंटेनर में इजीली वे से फ्लो कर जाएगा, ठीक है। लेकिन दो लिक्विड को अगर आप चाहते हैं फ्लो कराना तो वो फ्लो तभी करेगा जब दोनों एक दूसरे का इक्विलिब्रियम में बोल सकते हैं, दोनों माने दोनों का डेंसिटी बराबर है, ठीक है। अगर लिक्विड में आप मस्टर्ड ऑयल डालते हैं तो आप देखते हैं ऊपर ऊपर टाइप का आपका हल्का हल्का दिखेगा पहले, धीरे धीरे नीचे आता है ना। या फिर हनी को मिलाते हैं उसमें भी आप देखते हैं, लेकिन वहीं अगर इंक को मिलाते हैं तुरंत घुल जाता है ना। तो ये सब डेंसिटी पे डिपेंड होता है। तो इसका भी बात हम लोगों ने यहाँ पे कर लिया। अब स्टूडेंट आते हैं नेक्स्ट पॉइंट हम लोग कहाँ पे, यहाँ से we observe that liquids have no fixed shape but have fixed volume. याद रखिएगा यहाँ पे एक बड़ा सा पॉइंट है, क्या लिखा हुआ है कि लिक्विड के पास कोई फिक्स्ड शेप नहीं होता है, because it depends on the container shape. Container के शेप पे डिपेंड करता है, कंटेनर जैसा हो उसके शेप से ढल जाएगा। But have a fixed volume, volume same होगा। यहाँ पे क्वेश्चन भी आया था, देखिए does the volume remain same, तो मैंने क्या लिखा था, यस, देखो यहाँ पे लिखा हुआ यस लिखा था, ठीक है, ये हो गया। अब आया फिर they take up the shape of the container in which they are kept, अभी मैंने बताया ये भी सही हो गया, ठीक है। फिर आगे लिखा हुआ है liquid flow and change shape, liquid flow भी करते हैं, चेंज अपना शेप भी चेंज करते हैं, that's why they are not rigid but called as the fluid. उनको हम लोग क्या बोलते हैं स्टूडेंट, फ्लूइड बोलते हैं, याद रखिएगा ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, फ्लूइड में आता है। तो लिक्विड और गैस को भी फ्लूइड बोलते हैं, गैस वाला प्रॉपर्टी में हम लोग पढ़ेंगे। तो लिक्विड यहाँ पे एक तरह से क्या हो रहा है, फ्लो कर रहा है, ठीक है स्टूडेंट, क्या कर रहा है, फ्लो कर रहा है। इसके साथ साथ क्या कर रहा है, चेंज शेप, अपना शेप चेंज कर रहा है कंटेनर के हिसाब से। दे आर नॉट रिजिड, अगर रिजिड होते तो क्या फ्लो करते, कभी नहीं करते। They are not rigid, that's why they can flow easily, ठीक है। और इसी को हम लोग बोलते हैं फ्लूइड। याद रखिएगा यहाँ पे फ्लूइड से एक बात मुझे याद आया, फ्लूइडिटी। फ्लूइडिटी किसका नेचर है, किसका कैरेक्टर है बोल सकते हैं तो आप लिक्विड का, ठीक है, गैस भी बोल सकते हैं, लिक्विड एंड गैस, गैस पढ़ाएंगे अभी, लिक्विड एंड गैस का। तो यहाँ पे स्टूडेंट देख सकते हैं आप फ्लूइडिटी, फ्लूइडिटी का मतलब क्या होता है, ability, ability to flow, ability to flow. बहुत अच्छा है यहाँ पे पॉइंट समझाने के लिए आप समझ सकते हैं। एबिलिटी जो आपका डी टी ये लास्ट में वर्ड आ रहा है, इसे एबिलिटी याद रखिएगा, ठीक है, ये इसको रेफर करता है। एफ से फ्लूइड है तो फ्लो हो गया, फ्लो, एबिलिटी टू फ्लो, अगर फ्लो करने का एबिलिटी है उसी को बोलते हैं फ्लूइडिटी। और वैसे ही फ्लू, फ्लूइडिटी वाले कैरेक्टर के जो भी होते हैं उनको बोलते हैं फ्लूइड्स, जिसमें आपका लिक्विड भी आएगा और आपका गैस भी आएगा। याद रखिएगा स्टूडेंट, बहुत ही अच्छा पॉइंट है यहाँ पे, ठीक है। फिर आगे बढ़ो, यहाँ पे refer to activity 1.4 where we saw the solids and liquids can diffuse into liquids. क्या लिखा हुआ, बहुत अच्छा पॉइंट है यहाँ पे कि एक्टिविटी 1.4 1.5 में हम लोगों ने देखा था, हाँ देखा हुआ था। क्या देखा था कि कहीं क्रिस्टल डिजॉल्व हो रहे हैं, मान लेते हैं वाटर है, लिक्विड है, यहाँ पे क्रिस्टल डिजॉल्व हो रहे हैं। क्रिस्टल किस फॉर्म में स्टूडेंट, क्रिस्टल किस फॉर्म में, जैसे कि आपका सॉलिड के रूप में आप ले सकते हैं शुगर को, सॉल्ट को, ठीक है, सी यू एस ओ फोर को, के एम एन ओ फोर को, इसके क्रिस्टल ले सकते हैं। और अगर लिक्विड लिक्विड में बोला जाए तो जैसे लिक्विड लिक्विड में डिफ्यूज होता है, मान लेते हैं इतना दूर पूरा पूरा तो मिक्स हो जाएगा, है ना, अलग अलग लिक्विड बना देते। चलो यहाँ पे देखो अलग अलग लिक्विड मैंने बना दिया, ठीक है, और यहाँ पे बना दिया मैंने आपका ये, चलो ये हो गया ताकि सब सबको समझ में आ जाए, हो गया। अब देखेंगे स्टूडेंट यहाँ पे ए हो गया, ये बी हो गया। इसका अगर बात करें solid in liquid, solid liquid में इजीली वैसे डिजॉल्व हो रहा है, मतलब कि डिफ्यूज हो रहा है। यहाँ पे अगर बात करें स्टूडेंट तो लिक्विड इन लिक्विड, ये लिक्विड इन लिक्विड किसका एग्जांपल दे सकते हैं इजीली वैसे आप बोल सकते हैं इंक का, इंक बोल सकते हैं स्टूडेंट। और ये वाटर हो गया, वाटर तो यहाँ पे हम दोनों में लिए हुए हैं, यहाँ भी वाटर हो गया आपका। और इसमें आप क्या बोल सकते हैं, जो भी आप शुगर के क्रिस्टल को ले लो, क्रिस्टल यहाँ पे क्रिस्टल लिख दो, ठीक है, C R Y S T A L हो गया। तो ये चीज हम लोग यहाँ पे समझ सकते हैं। तो आपने देखा कि यहाँ भी इजीली वैसे डिजॉल्व हो रहा था, हो रहा था ना, और यहाँ तो डिजॉल्व हो ही रहा था लिक्विड लिक्विड में। तो मतलब सॉलिड भी लिक्विड में आता है, लिक्विड भी लिक्विड में आता है। अब हम लोग देखेंगे गैस भी गैस, गैस भी लिक्विड में इजीली वैसे आता है। कैसे, यहाँ पे देखो, चलो इसको भी समझ लेते हैं। लिखा हुआ है the gases from the atmosphere diffuse and dissolve in water. देखो आ गया पॉइंट, गैस जो एटमॉस्फेयर से आते हैं वो डिफ्यूज होते हैं एंड डिसॉल्व इन वाटर, वो भी वाटर में डिसॉल्व हो जाते हैं। किस फॉर्म में होते हैं, कैसे होते हैं, उनका चर्चा यहाँ, यहाँ पे हम लोग करते हैं। This gases specially oxygen and carbon dioxide, ये गैस मेनली क्या होंगे, oxygen and carbon dioxide, are essential for the survival of aquatic animals and plants. Aquatic animal क्या होता है student, those animal live in water, aquatic याद रखिएगा, ठीक है, बहुत बच्चों को पता नहीं होगा। Aquatic means those Who lives in water. चलो, तो बहुत सारे एक्वेटिक्स प्लांट्स हो जाएंगे, एक्वेटिक एनिमल्स हो जाएंगे, ठीक है, बहुत सारे चीजें प्लांट्स में कैटेगरी में आ सकता है। तो उनको भी ऑक्सीजन चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए ना, तो उनके वाटर में, वाटर में ऑक्सीजन होता है। और ये ऑक्सीजन जो होगा आपका, सॉरी, ये जो आपका ऑक्सीजन होगा ये होगा आपका किस फॉर्म में स्टूडेंट? डिसॉल्व फॉर्म में, याद रखिएगा किस फॉर्म में? डिसॉल्व, डिसॉल्व फॉर्म में, वाटर में। डिसॉल्व फॉर्म समझ में आ रहा है आपको? तो ये हो गया आपका ऑक्सीजन जो कि डिसॉल्व फॉर्म में यहाँ पे आपको दिखाया गया, ठीक है। तो इसी डिसॉल्व फॉर्म को यूज किया जाता है किसके द्वारा? फिशेस के द्वारा, ठीक है, और भी डिफरेंट जो भी है प्लांट्स के द्वारा भी यूज किया जाता है, ठीक है। तो ये लोग डायरेक्ट एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन को यूज नहीं कर सकते हैं। बट हम लोग की अगर बात करें ह्यूमन बींग्स या फिर और भी एनिमल्स जो होते हैं जो टेरेस्ट्रियल हैं, टेरेस्ट्रियल बोल सकते हैं इन सभी को, कि क्या बोल सकते हैं? टेरेस्ट्रियल, याद रखिएगा। सभी पॉइंट्स को अच्छे से खुल के बताया यार आप भी, ताकि इसको अच्छा से पढ़ सके, ठीक है, कोई प्रॉब्लम ना हो। हम लोग यूज करते हैं atmospheric oxygen, atmospheric direct, direct atmospheric O2, याद रखिएगा। बट ये लोग डिसॉल्व फॉर्म को यूज करते हैं, याद रखिएगा, ठीक है, किस फॉर्म को? डिसॉल्व फॉर्म को। यहां पे एक सबसे मेजर पॉइंट स्टूडेंट आता है, जो O2 यहाँ पे प्रेजेंट है ये होता है 21% हम लोगों के लिए बहुत अच्छा मात्रा में है। 78% आपको नाइट्रोजन देखने के लिए मिलता है, जबकि नाइट्रोजन हम लोग के द्वारा यूज नहीं किया जाता है डायरेक्टली। वो नाइट्रोजन साइकिल में हम लोग पढ़ेंगे लास्ट चैप्टर 9th क्लास का, वहां पे मैं बताऊंगा कि नाइट्रोजन कैसे यूज होता है, किस फॉर्म में यूज होता है, ठीक है। तो चलो, और जो ये है ऑक्सीजन जो डिजॉल्व फॉर्म में, ये होता है आपका इस एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन का एक टीनी फ्रैक्शन बोल सकते हैं यहाँ पे, tiny fraction of atmospheric, atmospheric O2। याद रहेगा कौन सा स्टूडेंट, कौन सा, किसके बारे में बोले, एक मिनट, इसके बारे में याद रहेगा सबको। ये tiny fraction of atmospheric O2 हो गया। तो सोचो कितना कम मात्रा में यहाँ पे ऑक्सीजन अवेलेबल है। इसीलिए आप, अ, फील किए होंगे ऐसा कि जो भी आपको देखने के लिए मिलता होगा, जो भी आपका फिशेज वगैरह होती हैं, ठीक है, फिशेज आप देखते होंगे, तो फिशेज में आप देखते होंगे एक चीज क्या, यहाँ पे मैं फिश बना देता हूँ, चलो फिश बना दिया यहाँ पे, यहाँ पे अपर कुलम होता है, ठीक है, ये माउथ होता है, आंख भी बना दिए, सब कोई बोलेगा आंख नहीं है इसमें, ये फिश का स्ट्रक्चर हो गया। तो फिशेज जो होती हैं उनमें माउथ और ये जो अपर कुलम, दो चीज यहाँ पे होगा, ठीक है, जिसके अंदर गिल स्लिट होता है, गिल स्लिट यहाँ पे बोल सकते हैं अंदर की तरफ से, इसी के थ्रू ये सांस वगैरह लेती हैं, ठीक है, रिस्पायर करती हैं। तो जो ऑक्सीजन यहाँ से लेंगी, डिजॉल्व ऑक्सीजन, ये बहुत जल्दी जल्दी अपने माउथ को तुरंत फास्ट एकदम, ब्रीदिंग रेट भी इनका बहुत फास्ट होता है। We breathe 12 to 20 times in a minute. यहाँ पे मैं लिखना चाहूंगा we breathe We breathe 12 to 20 times in a minute, in a minute. But अगर यही बात करो फिशेज की तो दे ब्रेथ, यहाँ पे लिख सकते हैं breathe 80 to 100 times, 80 to 100 times in minute. याद रखिएगा ये सब चीज को। समझ में आया बात? इतना एकदम आसान भाषा में यहाँ पे समझाया गया है, क्योंकि यहाँ पे जो ऑक्सीजन होता है ये बहुत कम फ्रैक्शन में होता है, टीनी फ्रैक्शन बोल सकता है हम लोग एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन का, मतलब कि यहाँ पे ऑक्सीजन का कमी है वाटर में, ठीक है, इसीलिए इनका माउथ भी आप लोग देखेंगे बहुत जल्दी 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 ऑक्सीजन लिया जाता है। बट हम लोग बिंदास आराम से सोए हुए हैं, घूम रहे हैं, नाच रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, तो ऑक्सीजन ले रहे हैं, ठीक है, चलो भाई ले लेंगे ऐसे बस बोल देते हैं। बट वहीं फिश की बात करो, थोड़ा सा निकाल दो अगर पानी से तो कितना उन लोग को प्रॉब्लम होने लगता है, आप देखते होंगे। या पानी में भी रहता है तो बहुत जल्दी जल्दी उनका माउथ क्या होता है, अप डाउन अप डाउन करता है। जो अपर कुलम होता है साइड के कान के वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा, ये भी आप देखते होंगे अप डाउन अप डाउन करता है। तो ये फास्ट क्यों होता है, ब्रीदिंग रेट क्यों फास्ट हुआ यहाँ पे, क्योंकि डिजॉल्व ऑक्सीजन कम मात्रा में होता है एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन के कंपेयर में। समझ में आ गई बात? इतना तो बहुत आसान भाषा में यहाँ पे आपको समझा दिया गया है, होप सो पूरा ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलो फिर, फिर बढ़ते हैं आगे स्टूडेंट। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट आपका यहाँ पे आया, all living creatures need to breathe for survival. जितने भी लिविंग क्रिएचर्स हैं उनको ब्रीथ करना बहुत जरूरी है अपने सर्वाइवल के लिए। The aquatic animals can breathe under water due to presence of dissolve oxygen in water. देखो लिखा वही बात, एक्वेटिक एनिमल ब्रीथ कर पाते हैं वाटर के अंडर में क्योंकि presence of dissolve oxygen in water उसी फॉर्म में वो एडेप्ट किए हैं, वैसे ही उनको एडेप्ट कराया गया नेचर के द्वारा, वो इजिली वैसे अपना डिजॉल्व ऑक्सीजन वहां से ले सकते हैं, लेकिन ब्रीदिंग रेट वहां पे ज्यादा हो जाता है हम लोग के कंपेयर में, ठीक है। We may conclude that solid, liquid and gases can diffuse into liquid. अब समझ में आ गया, सॉलिड लिक्विड में पढ़ लिए, सॉलिड गैस में पढ़ लिए, यहाँ पे पढ़े ना, कहाँ गया, यहाँ पे ये, ये वाला, ये देखो यहाँ पे यही वाला फिगर पूरा, इसको मैं यहाँ पे ऐसे कर देता हूँ इसको, ठीक है। अब हम लोग पढ़ लिए क्या, लिक्विड भी, सॉरी गैस भी लिक्विड में पढ़ लिए। द रेट ऑफ डिफ्यूजन, यहाँ पे देखो the rate of diffusion is higher than that of solid. Rate of diffusion यहाँ पे क्या है स्टूडेंट, हायर है किससे, सॉलिड से। रेट ऑफ डिफ्यूजन का मतलब समझ में आ रहा है आपको, मतलब कि काइनेटिक एनर्जी का अगर यहाँ पे बात करें तो काइनेटिक एनर्जी यहाँ पे ज्यादा होगा। कैसे, वहां पे आप लोग देखे थे सॉलिड के केस में काइनेटिक एनर्जी कम था। क्यों कम था, क्योंकि इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस बहुत करीब थे, वहां स्पेस ही नहीं है कि उसको, उसको टेम्परेचर बढ़ाने से वो मॉलिक्यूल इधर उधर जाएगा ताकि काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगा, है ना। तो वहां काइनेटिक एनर्जी कम था, यहाँ काइनेटिक एनर्जी आपका उसके कंपेयर में थोड़ा सा ज्यादा होगा। और वही चीज गैस में देखेंगे तो बहुत ज्यादा हो जाएगा। उसी चीज का यहाँ पे किया गया कि रेट ऑफ डिफ्यूजन, और रेट ऑफ डिफ्यूजन आपको पता है काइनेटिक एनर्जी पे डिपेंड करता है, मतलब कि टेम्परेचर।
आपको समझ में आ गया, सॉलिड से यहाँ पे क्या होगा, ज्यादा होगा। This is due to fact that the liquid state particles move freely and have greater space between each other compared to particles of solid. देखो कंपैरेटिव टर्म पढ़ेंगे, सिंपल सा कंपैरेटिव टर्म, और कोई पूछे तो कंपेयर करके बताएंगे, क्योंकि आपके सामने वाला तुरंत आपसे क्वेश्चन कर देगा। क्या बोलेगा कि आप अगर बोलेंगे कि लिक्विड इजिली वे से आ, आ, मतलब क्या बोलते हैं उसको, डिफ्यूज कर पाता है, तो तुरंत आपसे पूछेगा कैसे कर पाता है, लिक्विड में तो उतना ज्यादा स्पेस नहीं होता, अगर डिफ्यूज कर पाता तो क्यों नहीं लिक्विड को फेंकने पे अलग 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 हो जाता है, सब लिक्विड क्यों एक जगह ही रहता है, है कि नहीं? जब लिक्विड को आप नीचे जमीन पे फेंकते हैं आप देखते होंगे लगभग लिक्विड एक जगह ही रहता है, तो क्यों नहीं मतलब एक बार फेंके अलग अलग हवा में क्यों नहीं हो जाता है, तो वहां पे तो फिर गलत हो जाएगा। तो आप बोलेंगे सॉलिड के कंपेयर में लिक्विड का जो इंटर पार्टिकुलर स्पेस जो होता है स्टूडेंट, क्या इंटर पार्टिकुलर जो इसके अंदर का जो स्पेस होगा, देखो यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे ऐसे होगा, है ना, ऐसे होगा। और वही चीज अगर आप सॉलिड की बात करें, ये सॉलिड हो गया, ये लिक्विड हो गया, तो यहाँ पे कैसे होगा, एकदम क्लोज, मतलब पता भी नहीं चलेगा, इंटरमोलिकुलर स्पेस है ही नहीं, ऐसा एकदम क्लोज ऐसे बना दो पूरा। बात समझ में आ रही है आपको, समझ में तो आ रहा हो पूरा। और वहीं अगर गैस की चर्चा करें स्टूडेंट, गैस में अगर आ जाए, गैस की बात करें तो एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक मतलब एक पटना, एक दिल्ली, एक मुंबई, ऐसे करके यहाँ पर आता है। समझ में आ रहा है बात? और यहाँ लिक्विड, मतलब लिक्विड को स्टूडेंट यहाँ पे बोला जाता है कि इंटरमीडिएट स्टेट बोलते हैं, याद रखिएगा liquid is a intermediate state या फिर इंटरमीडिएट प्रॉपर्टी। यहाँ पे मैं लिख देता हूं लिक्विड के बारे में क्या लिखूंगा, liquid have have simply have intermediate property, intermediate property, ठीक है, बिटवीन सॉलिड एंड गैस। अब देखिए आपको समझ में आएगा, जब गैस का हम पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा पूरा। सॉलिड का पढ़ लिए, सॉलिड के बाद लिक्विड का बता दिए, अब जैसे ही गैस का आपको बताएंगे तो आप बोलेंगे हाँ सर सही बताए थे, ठीक है। तो चलते हैं गैस के तरफ। तो गैसियस स्टेट में देखेंगे स्टूडेंट, जल्दी से हम लोग पढ़ लेते हैं क्योंकि थर्टी मिनट्स का मैं बोला था, लेकिन थर्टी मिनट्स आई थिंक हो गया है, ठीक है। बहुत स्टूडेंट बोलेंगे कि सर थर्टी मिनट्स बोलते हैं और फोर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स का वीडियो हो जाता है। तो स्टूडेंट उसके लिए सॉरी, क्या करेंगे, जब पढ़ाने में लग जाता है तो फिर पता नहीं चलता है, बहुत सारा एक्स्ट्रा चीज़ आपको बताया जाता है जो कि आपको यूट्यूब पे जल्दी नहीं देखने के लिए मिलेगा। सो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट नाइन्थ और टेंथ के क्लास से जो भी बायो फिजिक्स केमिस्ट्री का वीडियो अपलोड किया जाएगा आप तक बहुत जल्दी पहुंच जाए, ठीक है। तो बढ़ते हैं गैसियस स्टेट की तरफ। लिखा हुआ यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग ध्यान से। Have you ever observe a balloon seller filling a large number of balloons from a single cylinder of gas? क्या आपने कभी ऑब्जर्व किया है बैलून सेलर्स को कि एक सिंगल सिलेंडर से बहुत सारा बैलून्स को फुला देता है? कैसे? क्योंकि उस सिलेंडर में बहुत सारे गैसेज इकट्ठा हो जाते हैं, बहुत सारा, क्योंकि गैस का मॉलिक्यूल्स बहुत, आप बोल सकते हैं फ्रीली होता है, इजीली वे से आप उसको कंप्रेस करके भी रख सकते हैं, बहुत कंप्रेसिबल भी होता है, है ना।
फिर आगे लिखा है inquire from the inquire from him how many balloons he able to fill from uh, fill from one cylinder. अब सिलेंडर तो अलग अलग टाइप का हो सकता है, छोटा बड़ा हो सकता है, तो उसके हिसाब पे डिपेंड करता है, ठीक है, उससे आप लोग पूछ सकते हैं। Ask him which gas he have in the cylinder. तो आपके लिए ये क्वेश्चन स्टूडेंट यहाँ पे छोड़ा जा रहा है, ये क्वेश्चन याद रखिए, ये कहाँ गया, ये क्वेश्चन मैं आपके लिए यहाँ पे छोड़ रहा हूँ कि कौन सा गैस, ठीक है, कमेंट में ये बताना है, सब चीज मैं ही बता दूँगा फिर तो आप नहीं बताएँ कौन सा गैस बैलून में डाला जाता है। बैलून में भी अलग अलग तरह का गैस होता है, बट आपको बताना है कौन सा मेन गैस, ठीक है। आपको अगर पता नहीं है तो कहीं से किसी से पता करना है या फिर बैलून वाले से जरूर पूछना है कि कौन सा गैस आप सिलेंडर में डाल रहे हैं। तो ये क्वेश्चन आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर बताएँगे जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं। चलते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। यहाँ पे देखेंगे take three hundred M L syringe and close the nozzles of the rubber cork as shown in figure 1.4। ये है आपका सिरिंज, आप देख सकते हैं। रबर कॉर्क से क्या करना है, इसके पार्ट को, नोजल पार्ट को, मतलब बाहरी वाले हिस्सा को माउथ बोल सकते हैं, क्लोज कर देना, ठीक है। क्लोज कर दे, तीन तो सिरिंज ले लेना हंड्रेड एम एल का। फिर लिख रहा है remove the piston from all the syringe. ये आपका पिस्टन रहा पीछे वाला हिस्सा, देखिए इसको क्या करना है, रिमूव कर देना तीनों से, कर दिए रिमूव। फिर आगे लिख रहा है स्टूडेंट यहाँ पे third point, leaving one syringe untouch, एक सिरिंज को टच भी नहीं करना, वैसे ही छोड़ देना है। फिर वाटर इन द सेकंड, दूसरे में क्या करना है, वाटर को पुट कर देना यहाँ पे बीच में, देखिए यहाँ पे गैस किया हुआ वैसे ही आपको वाटर भी पुट कर देना है, ठीक है। यहाँ पे हो गया, गैस रहेगा सिंपली वहां पे, इसमें आप लोग कुछ नहीं रहेगा उसमें, ठीक है। And pieces of chalks in the third, एक में चौक का पीस, चौक का टुकड़ा बोल सकते हैं, उसको डाल देना है। इंसर्ट द पिस्टन, ये आप पिस्टन को क्या करना, इंसर्ट कर देना back into the spring back side से। You may apply some Vaseline, यहाँ पे आप वैसलीन लगा सकते हैं। देखिए इस जगह पे आप वैसलीन जब लगाएँगे ब्लैक वाले हिस्सा में तो क्या करेगा, इजिली वैसे उसके अंदर जा पाएगा। ऐसे भी अगर जो रबड़ वाला जो होता है वो थोड़ा टाइटली पैक्ड होता है ताकि एयर नहीं निकल पाए, एयर उसमें जाके नहीं फंस पाए। समझ में आ रहा है बात। फिर आगे लिखा है piston before inserting them into syringe from for their smooth movement, easily वैसे मूव कर सके वैसलीन को आप जब लगाएँगे, ठीक है। Now try to compress content by the pushing the piston in each spring. अब देखिए अब पुश करना है आपको उसको, स्प्रिंग को कंप्रेस करना है यहाँ से, जैसे आप इसको कंप्रेस करेंगे, ऐसे इधर से प्रेस करेंगे इसमें, तो आपको पता चलेगा कि किसमें कितना प्रेशर लगाया जा रहा है। सिंपल गैस वाले में, या फिर एक आपका था चौक वाला सिलेंडर, सॉरी सिलेंडर बोल रहे हैं, चौक वाला जिसमें चौक पाउडर डाले थे, और एक आपका था वाटर। तो किसमें आप आसानी से कंप्रेस कर पाएँगे? आप गैस वाले में इजीली वैसे कंप्रेस कर सकते हैं। गैस के मॉलिक्यूल दूर दूर होते हैं तो कंप्रेस करके एक जगह इकट्ठा करके मानते हैं कि आप यहाँ पे ला दिए सबको, तो इतना तो कंप्रेस कर सकते हैं। और लिक्विड में थोड़ा सा कर सकते हैं, हल्का सा, यहाँ तक लिक्विड आ सकता है, गैस आपका यहाँ तक आया, लिक्विड यहाँ तक, और सॉलिड आपका यहाँ का यहीं पे रह जाएगा। ये सॉलिड ये आपका हो गया गैस और ये आपका हो गया लिक्विड। बात समझ में आ रहा है आपको? पूरा समझ में आ गया क्लियर? यही चीज के बारे में पूछा जा रहा है। व्हाट डू यू ऑब्जर्व, आपने क्या ऑब्जर्व किया? तो मैंने यही ऑब्जर्व किया कि पिस्टन को जब मैं प्रेस कर रहा हूं, कंप्रेस कर रहा हूं, तो सॉलिड में नहीं जा रहा है। वाई? बिकॉज सॉलिड के पास इंटर पार्टिकल स्पेस एब्सेंट होता है। सॉलिड के पास जो इंटर पार्टिकल स्पेस जो वहां पे पूरा एब्सेंट होता है, जिसके कारण आप बोल सकते हैं फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज्यादा होगा पार्टिकल पार्टिकल में, पार्टिकल पार्टिकल क्लोज होगा एक दूसरे के, इसीलिए इजीली कंप्रेस नहीं किया जा सकता है। स्टूडेंट समझ में आ गया? What do you infer from your observation, आपने क्या इन्फर किया ऑब्जर्वेशन से, ये आपको बताना है। मैंने तो पूरा एक्टिविटी आपको समझा दिया, आप कमेंट सेक्शन में इसका भी आंसर दे सकते हैं। चलो स्टूडेंट फिर हम लोग बढ़ते हैं यहाँ पे। तो आ गए अपने पॉइंट पे। यहाँ पे we have observed that gases are higher, highly compressible as compared to solid and liquid. Easily वैसे कंप्रेस कर सकते हैं, तभी तो वो बैलून सेलर उतने सारे बैलून्स को इजीली वैसे एक छोटा सा सिलेंडर में भी कंप्रेस करके गैस को रखता है, एकदम टाइटली कंप्रेस उसमें होल्ड करके, ठीक है। हाँ, गैस को जब ज्यादा कंप्रेस कर देंगे तो फिर लिक्विफाइड हो जाता है। तो आप देखेंगे अभी आएगा, देखो आ भी गया। Liquid petroleum gas LPG, LPG के बारे में बोला जा रहा है, cylinder that we get in our home for cooking और oxygen supply to hospital in cylinders is compressed gas. जो भी आप देखते हैं हॉस्पिटल में जो कि सी ओ टू का डिमांड चल रहा है, बहुत ज़्यादा कोरोना टाइम है, आपको पता है ओ टू का, ठीक है, ऑक्सीजन सिलेंडर का बहुत कमी हो रहा है, आप लोग न्यूज़ में भी देखते होंगे। तो वो कंप्रेस्ड स्टेज में ही करके गैस को रखा जाता है ताकि उसमें होल्ड रहे बहुत ज़्यादा मात्रा में। तो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस जो आपके घर में यूज होता है कुकिंग के लिए, वो भी गैस है एक तरह का, जिसको लिक्विफाइड करके उसको कंप्रेस हाईली जब कंप्रेस किया तब लिक्विफाइड और गैस, दो वर्ड यहाँ पर, दो स्टेट ऑफ मैटर है। देखो लिक्विफाइड भी है गैस भी है, यानी कि गैस को कंप्रेस करके लिक्विफाइड फॉर्म में उसमें रखा जाता है। समझ में आ गया बात? अब फिर आते हैं स्टूडेंट यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। Compress natural gas CNG use as a fuel this day in vehicles. Vehicles में कंप्रेस सीएनजी यूज हो रहा है आजकल पॉल्यूशन फ्री करने के लिए, ठीक है, क्योंकि आप जानते हैं पेट्रोल है लिक्विड, उसको रख दिए तो वो उतना ही वॉल्यूम को एरिया कवर करेगा। बट अगर उतना ही आपको गैस चाहिए, उतना ही जितना वो यूज हो रहा है, मान लो एक लीटर आपको चला रहा है सौ किलोमीटर, एक बात बोल रहे हैं, अगर आपको उतना ही गैस चाहिए जितना में वो सौ किलोमीटर चल जाए, तो आप उसको उससे भी कम वॉल्यूम में एडजस्ट कर सकते हैं। मतलब आपका टंकी अगर पांच लीटर का है, पांच लीटर पेट्रोल डालें, चलो पांच, पांच सौ किलोमीटर चल गए, और उसी पांच, पांच लीटर वाला टंकी में आप गैस को कंप्रेस करके और भी ज्यादा दस लीटर तक बना सकते हैं, और मतलब सिर्फ गैस के बारे में बोल रहे हैं, और वो आपका कितना का 500 जगह आप 1000 किलोमीटर तक कवर कर सकते हैं डिस्टेंस। बात समझ में आया कॉम्प्रेस्ड फॉर्म का क्या होता है। और फिर आता है ड्यू टू हाई कंप्रेसिबिलिटी, इसका कंप्रेसिबिलिटी बहुत ज्यादा होता है, इजीली वैसे कंप्रेस कर सकते हैं। Larger volume of gas can be compress. देखो आ गया बात, ज्यादा वॉल्यूम ऑफ गैस को कंप्रेस करके सिलेंडर में रख सकते हैं, ट्रांसपोर्टेड इजीली, और ट्रांसपोर्ट भी कर सकते हैं। वहीं तो यहाँ पे बैलून सेलर वाले भैया करते हैं, इजीली वैसे कंप्रेस करके रख लेते हैं और बहुत सारा बैलून को फुला फुला के फिर बेचते हैं। बात समझ में आ गई। फिर बढ़ते हैं स्टूडेंट यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। We come to know what is being cooked in the kitchen without even entering there by the smell that reaches our nostril. Nostril क्या होता है? आपका जो नोज होता है स्टूडेंट, नोज, ठीक है, ऐसे नॉर्मली एक स्ट्रक्चर बना रहे हैं, चलो मत समझ लेना कि यहीं एकदम नोज है, ठीक है। यहाँ पे आपको थोड़ा होल देखने के लिए मिलता होगा, यही है नॉस्ट्रिल। क्या है स्टूडेंट? यही नॉस्ट्रिल होल्स, ठीक है। इसके अंदर का जो पैसेज होता है इसको बोलते हैं नजाल पैसेज। इसके थ्रू आपका पूरा ये पाइप कहाँ तक जाता है? थ्रोट कैविटी तक, जिसके थ्रू ट्रैकिया से होते हुए आपका लंग्स वगैरह में चला जाता है। ये सब बायोलॉजी की बात हो गई। आप बायोलॉजी का भी इस जो वीडियो होगा इस चैनल पे आप देख सकते हैं जाके, ठीक है। सेल का वीडियो मैंने डाल दिया पांचों पार्ट में, आप वहां पे देख सकते हैं। लेक्चर के भी वीडियो है वो भी देख सकते हैं। How does this smell reaches, अब वो स्मेल कैसे आता है? खाना मम्मी अगर बना रही है तो मुझे जल्द, बहुत जल्दी पता चल जाता है, ठीक है। आप सबको बहुत जल्दी पता चल जाता है। अभी खाने का टाइम भी नहीं हुआ है, पता चलेगा पढ़ रहे हैं और जल्दी से एकदम आ गया कि भाई लग रहा है कि मटर पनीर वगैरह कुछ बन रहा है ना। तो वो कैसे होता है? पहली बात यहाँ पे गैस, गैस वेपर फॉर्म में आता है, वो तुरंत अपने नोज तक, नॉस्ट्रिल तक आ जाता है। वो आके बोलता है चलो भैया खाना बन गया, दिमाग को बोलता है कॉपी किताब बंद करो, चलो खाने बैठ जाओ, है ना। तो वो कैसे होता है? वो आपका वेपर फॉर्म में जो आपका गैसियस फॉर्म है वो बहुत जल्दी डिफ्यूज हो रहा है। वहीं अगर सॉलिड हो तो डिफ्यूज नहीं करता है। दूसरा बात यहाँ पे हॉट एंड कोल्ड का बात आता है। हॉट में आप जानते हैं काइनेटिक एनर्जी ज्यादा हो जाता है, वहां पे पार्टिकल्स जल्दी एनर्जेटिक हो जाता है, जिसके कारण और फास्टली डिफ्यूज होता है। तो कोल्ड अगर फूड हो तो आपको पता भी नहीं चलेगा, आपके सामने रखा हुआ रह जाएगा, आपको पता नहीं चलेगा। ये वाला पार्ट हम लोगों ने पहले वाले सेकंड पार्ट वाले वीडियो में भी कवर कर लिया है, क्योंकि वहां पे एक क्वेश्चन पूछा गया था, आप देखे थे, ठीक है। पेज नंबर कितना था मुझे याद नहीं है, बट यहाँ पे फिर से आया है, इसलिए मैं फिर से यहाँ पे आपको बता दे रहा हूँ। तो अब समझ में आ गया कैसे इजीली वे से जो स्मेल होता है जो भी फूड का, मम्मी खाना बना रही हो तो हम लोगों के नाक तक कैसे आता है, समझ में आ गया डिफ्यूजन के चलते। अब फिर आगे है the particles of the aroma of food mix with the particles of air. अब यही चीज को बताया NCERT, जो particles of aroma of food, food of aroma, यहाँ पे जो लिखा हुआ है एरोमा, एरोमा का मतलब यही है फूड का, इसका मतलब कि जो आपके स्मेल, फूड का जो स्मेल उसी को एरोमा बोलते हैं, वो आप तक कैसे पहुंचे उसी के बारे में NCERT में बता रहा है कि particles of air spread through the kitchen reaches us and even farther away. हम लोग के दूर दूर तक भी आ जाता है, मतलब अगल बगल का भी लोग भी बोलता है कि लग रहा है कि मटर पनीर इस घर में बन रहा है, बोलता है कि नहीं ऐसा आप सुनते हैं, या आप ही बोलते होंगे बगल वाले घर में बनता होगा तो। The smell of hot cooked food reaches us in second, बहुत जल्दी फास्टली एकदम हॉट फूड सेकंड्स में भी हम लोग के नोज तक आया। Compare this with the rate of diffusion of solid and liquid. अब इसका कंपेयर करना है डिफ्यूजन का रेट सॉलिड और लिक्विड से, तो सॉलिड में तो होगा ही नहीं, लिक्विड में थोड़ा बहुत डिफ्यूजन आप बोल सकते हैं क्योंकि वहां पे इंटरमोलिकुलर इंटरपार्टिकुलर स्पेस थोड़ा बहुत देखा जाता है, लेकिन वो सॉलिड में नहीं देखा जाएगा, सॉलिड में डिफ्यूजन एकदम नहीं होता है, ठीक है। बात समझ में आ गया। जो डिफ्यूजन होता है मैंने बता दिया सॉलिड सॉलिड के बीच में, वो आप देख चुके हैं मैंने पीछे ही, ठीक है। आप जाके वो वाला पार्ट फिर से आप देख सकते हैं। आगे देखेंगे स्टूडेंट, यहाँ पे लिखा हुआ है Due to high speed of particles and large space between them, gases show the property of diffusing very fast into the other gas. क्या लिखा हुआ है? हाई स्पीड, पार्टिकल का स्पीड बहुत ज्यादा हुआ, क्यों? क्योंकि यहाँ पे स्पेस बहुत ज्यादा, लार्ज स्पेस लिखा हुआ है बात, ठीक है, उस कोई भी चीज के अंदर। Gases show the property of diffusing very fast. Gas के पास एक बहुत बेहतरीन प्रॉपर्टी है कि बहुत जल्दी डिफ्यूज करता है, एक गैस से दूसरे गैस में तुरंत डिफ्यूज करने लगेगा। ब-, बात समझ में आ रहा है? गैस आपका सॉलिड में भी डिफ्यूज होता है, गैस आपका लिक्विड में भी डिफ्यूज होता है, गैस आपका गैस में भी डिफ्यूज होता है। मोस्टली गैस, गैस में जो डिफ्यूजन होता है, गैस इनटू गैस, ये सबसे फास्ट होता है डिफ्यूजन। बात समझ में आ रही है? लास्ट भैया यहाँ पे हम लोग पढ़ लेते हैं बहुत जल्दी में, क्योंकि 10 मिनट और हो गया है। तो स्टूडेंट अब तो पक्का बोलेंगे कि सर 30 मिनट का जगह 40 मिनट पढ़ा दिए। चलो अब जल्दी से हो जाएगा। In the gaseous state the particles move about randomly at high speed. क्यों यहाँ पे हाई स्पीड में होता है? रैंडमली का मतलब क्या? बहुत भाग दौड़, एकदम फटाफट जल्दी जल्दी भागो भाई। क्यों भागो? क्योंकि भूकंप आया हुआ है या फिर कुछ हो गया, एक बार कोई कुछ भी, मतलब एक बार तुरंत आपदा आ गई या कुछ भी हो गया सडन, तो तुरंत लोग एकदम जल्दी जल्दी से निकलने लगता है, भीड़ भाड़ के जैसा। वही होता है रैंडमली। रैंडमली कब होगा? जब स्पेस रहेगा तब। सॉलिड में रैंडमली मूवमेंट होगा कभी? पैक है वहां कैसे होगा? पैक होगा तो नहीं होगा। आपको स्पेस फ्रीली होगा तभी ना आप रैंडमली निकल पाएंगे, हाई स्पीड से भाग पाएंगे। हाई स्पीड कब आएगा? जब आपको स्पेस मिलेगा। आपको स्पेस ही नहीं है, आप चाहेंगे कि हाई स्पीड में भाग पाए, कितना भी आप हाथ पैर हिला लीजिए, आपको वहीं पे ट्रैफिक में जब जाम फंसता है वहीं पे रहना पड़ता है। वहीं अगर खाली रोड हो तो पता भी नहीं चलता है कैसे रोड पे सो के चले कि नाचते हुए चले कि कैसे चले। बात समझ में आ रही है? फिर आगे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। Due to this random movement, ये रैंडम मूवमेंट के चलते the particles hit each other and also the walls of the container. क्या होता है जब आप भीड़ भाड़ में निकलते हैं, एक दूसरे को टकराते हुए, झगड़ा करते हुए एकदम पूरा चलते हैं ना, या फिर आप बगल अगल के अगर कहीं से निकल रहे हैं किसी रूम से या कहीं से, दीवार वाल में कभी कभी होता है टकरा जाते हैं, पता भी नहीं चलता है कि नहीं, खुशी के मारे पूरा एनर्जेटिक हुए हैं, एकदम खाली मिला है, चलो भाई दौड़ जाते हैं जल्दी। तो ये चीज यहाँ भी लिखा हुआ है। यहाँ भी जो पार्टिकल्स जो होते हैं गैस में वो रैंडमली मूव करते हैं और एक दूसरे से टकराते हैं। कभी-कभी ये जाके वॉल ऑफ द कंटेनर बोल सकते हैं, उससे भी टकरा जाते हैं। ये समझ में आ गया बात। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। The pressure exerted by the gases it is because of this force exerted by gas particle per unit on the wall of the container. क्या लिखा है? जो प्रेशर एग्जर्ट होता है गैस के द्वारा, किसके द्वारा? गैस के द्वारा, गैस के पार्टिकल्स के द्वारा, गैस के मॉलिक्यूल्स के द्वारा। Because of this force exerted by gas particles per unit area on the walls of the container. जो कंटेनर है उस पे भी पर यूनिट एरिया के हिसाब से जो गैस का पार्टिकल होता है वो प्रेशर लगाता है। स्टूडेंट यहाँ पे याद रखिएगा, प्रेशर फोर्स पर यूनिट एरिया क्या होता है? Force sorry per unit area, area लिखना था, यूनिट लिख रहे हैं, पर यूनिट एरिया याद रखिएगा। प्रेशर का फॉर्मूला ये हो गया। इसका जो एसआई यूनिट आपका होता है वो आपका होता है पास्कल में, इसको भी हरदम याद रखिए। उसको सिंपली हम लोग पीए लिखते हैं, पास्कल होता है, ठीक है। इसका एसआई यूनिट पास्कल। यहाँ पे प्रेशर पी हो गया, पी को बोल सकते हैं आपका, एफ को एफ, फोर्स को एफ बोल सकते हैं, एरिया को ए बोल सकते हैं, ये हो गया आपका फोर्स पर यूनिट एरिया। मान लो कहीं आप प्रेस करें, जैसे आप नोटबुक, अभी नोटबुक पढ़ रहे होंगे, उसको आप उंगली से अपने ऐसे जस्ट थंब से अपने प्रेस कीजिए, तो वो जो एरिया होगा आपका, थंब से मैंने ऐसे प्रेस किए, ठीक है, ये वाला एरिया नोटबुक है मान लेते हैं ये पूरा, तो ये जो प्रेसिंग जो एरिया है, जो ये एरिया, इस एरिया यहाँ ऐसे लिखेंगे और इसमें जो आप फोर्स लगा रहे हैं उसको ऊपर लिखेंगे, तो फोर्स पर यूनिट एरिया इसी को बोलते हैं प्रेशर, ठीक है। थ्रस्ट भी ऐसा ही होता है, थ्रस्ट में ही बोला जाता है फोर्स पर यूनिट एरिया। तो ये सब फोर्स थ्रस्ट के बारे में, जो प्रेशर के बारे में, ये आपको फिजिक्स में ही पढ़ाया जाएगा, इस चैनल पे अपलोड जल्दी ही किया जाएगा, तो वहाँ पे आप लोग वीडियो को देख के और आसानी से समझ सकते हैं। तो ये बात यहाँ तक हो गया हम लोगों के किसका, गैस का। अब आगे कुछ क्वेश्चन आंसर है, उसके पहले ये छोटा सा फिगर है, फटाक से इसको देख लेते हैं। देखो स्टूडेंट, सॉलिड में यहाँ पे छोटा सा पार्टिकल यहाँ पे लिया गया, हल्का सा एकदम क्यूबिक टाइप में। इसका देखो सॉलिड में क्या होता है, बहुत क्लोजली पैक्ड है। यहाँ देखो छोटा सा पार्टिकल ये लिया गया है, यहाँ देखो थोड़ा थोड़ा अलग अलग हल्का हल्का मूवमेंट दिख रहा है, रेड रेड कलर से देख सकते हैं आप लोग, रेड रेड कलर से दिख रहा है। बट अगर गैस की बात करें, बैलून है, यहाँ पे एक पोर्शन लिया गया, यहाँ पे देखो ये पूरा तरह से चारों तरफ से एक दूसरे से टकरा रहा है, साथ साथ कंटेनर के साथ भी क्या हो रहा है, आपस में भी टकरा रहा है और कंटेनर के साथ भी यहाँ पे फ्रीली मूव कर पा रहा है। तो सॉलिड लिक्विड गैस को समझ में आ गया। ये हाईली मैग्नीफाइड स्कीमेटिक जो पिक्चर आपको दिखाया गया है तीन स्टेट ऑफ मैटर का, तो तीन स्टेट ऑफ मैटर तो समझ लिया। अब कल के क्लास में स्टूडेंट दो मैटर हम लोग और पढ़ेंगे, फोर्थ मैटर, ठीक है, fourth matter state of matter बोलेंगे, और एक फिफ्थ, फिफ्थ मैटर। ये एक्स्ट्रा है, ये पढ़ना तो है नहीं, इसके बारे में पढ़ेंगे, कुछ इंटरेस्टिंग चीज है उसको भी हम लोग जानेंगे। बात समझ में आ रही है? कल के क्लास के लिए तैयार रहिए, फिर मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।